नमस्कार जब आप खाना गलत चुनते हैं आपके उपर दवाई असर नहीं करता हैं जब आप खाना सही चुनते हैं आपको दवाई की जरुवती नहीं है तो इस राइट फूड और डाइट ये शठिक अहर क्या है इसके बारे में हम बात करेंगे मेरा नाम डॉक्टर जैंद बराग मैं पत्चीस सालों से प्रफिस करता हूँ इस फूजिशियन इन प्रेजन टाइम मिलेट इस दा राइट फूड फूड फूर फूर हुमेन बिंग्स बरतमान में जैसे पूरे दूनिया में बीमारी फैल रहा है इस समय सही अहर लेना बहुत जरूरूत है और सही अहर में मिलेट सबसे अच्छा है मिलेट इस सेरियल ग्रेइन दा बिलॉंस तो पोईशी फैमिली कमनली नून अस ग्रास फैमिली यह जो मिलेट है यह एक अनाज है यह पोईशी फैमिली से है और ग्रास फैमिली के नाम से जाना जाता है मिलेट इस पूरेट होल ग्रेइन ग्रोन इंडिया नाइजरिया अधर अशेयन अफ्रिकन कंट्रीज मिलेट भारत में नाइजरिया में अशेयन कंट्रीज और अफ्रिकन कंट्रीज मों गया जाता है ये एक छोटा सा गोल संपुर्ण अनाज है Millet is nutritional powerhouse providing a good source of protein, fiber, vitamins, iron, zinc, niacin, magnesium and antioxidant content ये मिलेट पूरा powerhouse है जिसके अंदर protein, fiber, vitamins, iron, zinc, niacin, magnesium and antioxidant भरपूर मात्र में है Millets are environmentally, economically, economically friendly sources ये जो मिलेट है ये परजाबरण, ecosystem और अर्थवावस्ता को मुझबूत करता है Millets are classified into two categories One major millet, two minor millet Millet को दो भगों में भाग किया गया है एक major millet, दूसरा minor millet Major millet में पहले आता है सरगम millet जिसको हिंदी में जवार बोलते हैं दूसरा आता है पार्ल millet जिसको बाजरा बोलते हैं ये दोनों ही महत्वपूर्ण है Minor millet में पास तरह की हैं पहले है brown top जिसको हिंदी में छोटी कंगनी बोलती हैं और ये brown top millet, digestive system, hypertension, arthritis, thyroidism, nerve related issues, anorectal disease, carcinoma of brain, blood, breast, bones, stomach, intestine और skin के उपर ये काम करता हैं सेकेंड आता है बार्नायड मिलेट जिसको हिंदी में सानवा बोलते हैं जो हमारे सरीर के लीवार, kidney, bad cholesterol, endocrine, glands, constipation, orgastic problem के उपर काम करता हैं थर्ड आता है लीटल मिलेट जिसको उटकी बोलते हैं ये हमारे सरीर के uterus, PCOD, hormones, related issues, reproductive system के उपर काम करता हैं नेक्स्ट आता है कोदो मिलेट इसको कोदरा बोलते हैं ये हमारे सरीर के बोन मेर को clean करता है, एनिवा को दूर करता है, constipation, insomnia, blood, sugar को normal करता है लास्ट में आता है एक फोक्स्टेल मिलेट जिसको कंगनी बोलते हैं ये हमारे सरीर के nervous system, psychological disorder, arthritis, epilepsy और Parkinson disease के उपर काम करता है ये देन महेने के अंदर आपके सरीर में कैसे भी बीमारी हो, उसमें सुधार आएगा ये आप खुदी फिल करोगे So, eat, millet and stay healthy इस उमीद के साथ ये वीडियो को end करता हूँ कि आप सौस्त रहे, healthy रहे मिलेंगे next वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भरत